इसमें हम बताएंगे माइसीवलसॉफ्ट मॉडिफाई में जो फंक्शन्स हैं इनका क्या यूज है एक्जाम्पल के लिए एर्ड चैनेज आप कोई भी एर्ड चैनेज कर सकते हैं इसमें देखे जीरो से लेके 2000 तक आपके पास चैनेज अल्रड अग्जिस्ट हैं इसमें आप 2000 एड करेंगे तो ये एरर बतादेगा अल्रड अग्जिस्ट आप यहाँ 2000 25 कर सकते हैं एड ये देखेए 2025 एड हो गई है इस तरह से आप एड कर सकते हैं डिलीट चैनेज डिलीट करने के लिए डिलीट करन्ट चैनेज 2025 कर सकते हैं डिलीट डिलीट चैनेज अगर आप करन्ट चैनेज डिलीट नहीं करना चाते तो सलक्ट कर सकते हैं 0,25,100,200 डिलीट ये देखेए 0,25,100 डिलीट हो गई है Next, रिनेम चैनेज rename चैनेज में जैसे 50 है 50 को हम 40 लिखना चाते हैं ओके ये देखिए 40 चैनेज बदल गई है add layer हमारे पास अभी initial layer top layer, middle layer और remark layer सहें आप इसमें कोई layer add करना चाते हैं gsb layer example के लिए gsb ये layer आप कहां रखना चाते हैं select कीजे, top layer के बाद या middle layer के बाद, example के लिए top layer के बाद रखना चाते हैं ओके, ये देखिए top layer के बाद gsb layer आ गई है आप इसमें कुछ भी use कर सकते हैं यहाँ से आप layer बढ़ा सकते हैं g1 gsb के बाद कीजे ओके, ये देखिए gsb g1 next, delete layer आप यहाँ से delete कीजे g1 layer, delete are you sure delete? yes, delete हो गई है rename layer, यहाँ से आप किसी भी layer का नाम बदल सकते हैं formation layer ok यह देखिए, formation layer आपके बदल दया है layer का नाम next, move layer इस वक्त आपके initial layer, formation layer, gsb layer, middle layer और remark layer हैं आप इसको move कर सकते हैं example के लिए middle layer को gsb से पहले चाहिए तो middle layer को select कीजिए और move left कीजिए move left इस तरह से आप left कर सकते हैं formation को right कर सकते हैं left कर सकते हैं example के लिए right कीजिए ok कीजिए यह देखिए middle layer पहले आ गई है gsb formation layer बाद में आ गई है इस तरह से आप move layer कर सकते हैं next है storage oblique backup data form इसका use हम किसी भी डेटा फाइल को उसका backup बना के रख सकते हैं तक की आउसकता पढ़ने पर हम उसको बाद में किसी डेटा को वापिस प्राप्त कर सकें अगर आप से कोई गलत काम हो गया है या आप पुरान डेटा को वापिस चाते हैं अब आप इस चैनेज को डिलीट कीजिए यहां देखिए अब आपने कुछ काम कर लिया है यहां आपने यह देखिए यह आपने काम कर लिया है लेकिन अभी आपको याद आया कि नहीं मुझे वो पुरान डेटा चीए था तो आप श्टोरेज में जाईए फोल्टी पे जाईए यह देखिए मैच एरर बता रहा है मैच एरर का अर्थ है अभी जो काम है करंट में यह है और पुराना एक्जिस्टिंग डाटा यह था आप पुराने को रिप्लेस कीजिए अगर आपने बेक अप करंट डाटा टु स्टोर डाटा बटन को दबाया तो इसी डाटा को यह श्टोरेज में ले जाएगा और इसका बैक अप बना लेगा फिर आप इस डाटा को दुबरा प्राप्त नहीं कर सकते पुराना डाटा आमारे पास श्टोरेज में और यह डाटा पड़ा हुआ है इसको वापिस लाने के लिए रिप्लेज कीजिए यह देखिए यह 40 चैन का डाटा रिप्लेज हो गया है क्लोज इस तरह से आप चाहें तो पुरा श्टोरेज बना सकते हैं बैक अप सलक्ट अल एपलाई यह देखिए यहां पे हमारे पास सभी चैन का बैक अप आ गया है मैं चोक्के बता रहा है अब देखिए जैसे मैंने इसको डिलीट किया हम यहां पे कुछ भी काम कर लिये कुछ भी काम हम ने किया और हब हम ने नया काम कर लिया इसमें अब हम को याद आया कि नहीं हमको पुराना डेटा वापिस चाहिए था तो हम स्टोरेज में जाएंगे हम चैक करेंगे कौन कौन से डाटा और अभी डाटा में एरर है यह देखिए एक सो पिचतर पे खाली है पहले डाटा यह था इसको रिप्लेस कीजिए अगर आप पुरान डाटा पूरा चाहते हैं तो यह पूरा डाटा वापिस कर देगा सलक्ट ओल एप्लाई यह लेते हैं यह आपका पूरा डाटा पूरा बेकप आपको प्राप्त हो गया है थेंक यू